दोस्तों, आजकल सभी लोग Android Mobile का इस्तमाल करते हैं, लगबग सभी mobile में Android operating system का ही यूज किया जाता है, लेकिन ऐसे में क्या आपको पता है कि इस operating system का basically नाम Android ही क्यों लखा गया, इसके पीछे क्या रीजन था, और दुनिया का सबसे पहला phone कौन सा था, जिसमें Android operating system को चलाया तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही interesting facts के बाले में बताने वाला हूं, जिनके बारे में शायद ही आप जानते होंगे, तो ये interesting facts कौन से हैं, ये चैनले के लिए आपको इस वीडियो को लाज्स तक देखना होगा, हेलो दूस्तों, मैं वनुछ सारू, आपक आपको कुछ interesting facts प्रताता हूं कि आखिर में इस opening system को Android की उगा जाता है, तो अगर आप जानते हो Android के inventor, जिनका नाम था Andy Rubin, उस वक्त एपल की company में काम क्या करते थे, तो उनके वहां पर जो भी colleagues थे, उन्हें हमें सा Android के नाम से बलाते थे, ऐसा इसलिए, क्योंकि Andy Rubin को robots मे काफी ज्यादा interest था, तो उनके जो भी friends थे, colleagues थे, हमेशा उन्हें Android के नाम से बलाते थे, तो जब Andy Rubin ने Android operating system बनाया, तो उस वक्त उन्हें कोई नाम नहीं सुझ रहा था, तो उस operating system का नाम उन्हें अपने nickname पे ही रख दिया, fact number two, दोस्तों क्या आपको पता है कि Android operating system को प्रपस के लिए developed किया गया था, शायद आप इसके बारे में नहीं जानते होंगे, आप सोच रहोंगे कि इस operating system को basically mobile के लिए सबसे पहले, लेकिन ऐसा नहीं है, मैं आपको पता दू, इस operating system को सबसे पहले camera में use के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में जाके, इस operating system को mobile म कौन सा था और इसे किस company दवारा बनाया गया था, शायद आप इसके बारे में नहीं जानते होंगे, तो मैं आपको बताता हूँ कि दुनिया का सबसे पहला Android phone था, जिसका नाम है HTC Dream, इस phone को HTC Company दवारा September 2008 में रिलीज किया गया था, अगर आप Google पर जाके search करेंगे HTC Dream, त तो महां पर आपको clearly दिखाए देगा कि ये दुनिया का सबसे पहला phone था, जिसमें Android operating system को चलाया गया था, Fact No.4, दोस्तों कि आपको पता है कि Android एक open source operating system है, जिसका मतलब यह है कि ये software पूरी तरह free है, इस operating system को आप अपने हिसाब से modify कर सकते हो, इस पर कुछ भी changes कर सकते हो, और इसका इस्तमाल कर सकते हो, आपने देखा होगा internet पे आपको कही सारे custom room प्रोवाइट के जाते हैं, ज आपने देखा होगा Android के जितने भी नए नए वर्जन आते हैं, वह हमें इसा AVCD Chrome में ही रखे जाते हैं, तो अभी जो latest Android के वर्जन आया है, जिसका नाम है Oreo जो की O से आता है, इसके बाद जो next version आएगा Android का, जिसका नाम आएगा P से, तो इस तरह Android वर्जन के जितने भी ना नीचे comment करें, और आपको ब